उलझनों से भरा DTR Define the Relationship DTR या कहें नाइन्टीज़ का हम आपके हैं कौन। एक ज़माना ऐसा भी था जब दिल धक धक करने लगता था, जब रिलेशनशिप को डिफाइन करने का टाइम आता था। हाँ, वो DTR टॉक्स जो आपके दुनिया बना या बिगाड़ सकते थे। बट जनरेशन ज़ीड पूरी रूल बुक ही बदल रहे हैं। उनके लिए ग्रे एरिया ही सही है, लाइंस ब्लर करना है और चीज़ों को अनडिफाइंड रखना है। लेकिन क्या ये लेबल लेस तरीका उतना ही अच्छा है जितना बताया जाता है, या फिर ये कन्फ्यूजन और हार्टेक का नुस्खा है? चलिए Gen Z relationships की दुनिया में चलते हैं और DTR डिलेमा को समझते हैं। DTR सीरीज़ में हम अलग अलग कपल्स से मिलेंगे, हर किसी की अपनी यूनिक डायनामिक्स होगी। हम देखेंगे कि कैसे जनरेशन Z लव, कमिटमेंट और लेबल्स के डर से नेविगेट करते हैं ऐसे दुनिया में जो हर समय बदल रही है। DTR define the relationship, to label honour not to label. एक बात तो साफ है, गेम के रूल्स बदल चुके हैं। रिजिड रिलेशनशिप एक्सपेक्टेशंस वाले दिन जा चुके हैं। Gen Z नया स्क्रिप्ट लिख रही है, लेबल से ज़्यादा एक्सपीरियंसेस चुन रही है और कमिटमेंट से ज़्यादा कनेक्शन चुन रही है। लेकिन ज़िंदगी की तरह इस न्यू फाउंड फ्रीडम के साथ अपनी कॉम्प्लेक्सिटीज़ भी आती हैं। आदित्य सारा का हाथ थामकर चलता है। उनकी हंसी समुद्र तट पर लहरों की तरह गूंजती है। उनके बीच की खामोशी सहज है, सालों की दोस्ती का सुखद परिणाम। लेकिन आदित्य के दिल में अब दोस्ती से ज्यादा कुछ खिल चुका है। वह घबराता हुआ जेब से सीप निकालता है, जिसे उसने सुबह समुद्र किनारे पाया था। सारा उसे उत्सुकता से देखती है। आदित्य शब्दों को जुटाने की कोशिश करता है, लेकिन वे उसके गले में अटक जाते हैं। वह उसे सीप थमा देता है। उसकी चिकनी सतह पर सूरज की किरणें चमकती हैं। सारा उसे खोलने की कोशिश करती है, लेकिन ये बंद रहता है। निराशा उसके चेहरे पर छा जाती है। आदित्य उसका दुख समझ जाता है। वह जानता है कि सीप के अंदर मोती छुपा हो सकता है या कुछ भी नहीं। रिश्तों में भी ऐसा ही होता है ना? स्पष्टता, परिभाषा शायद ही कभी पूरी तस्वीर दे पाती है। वह सारा के कंधे छूता है, गर्मी उसके स्पर्श से दिल तक जाती है। सारा मुस्कुराती है, उसकी आंखों में समंदर जैसी गहराई है।
शायद अभी परिभाषा की ज़रूरत नहीं, उनके बीच का बंधन लहरों की तरह बहता रहे, कभी शांत, कभी उफान पर। वह सीप को वापस जेब में रख लेती है, समुद्र की ओर देखती है। सूरज डूब रहा है, आकाश को लाल, नारंगी और बैंगनी रंगों से रंग रहा है। आदित्य इंतजार करने का फैसला करता है उस मोती के लिए, या शायद उससे कहीं ज़्यादा खूबसूरत रिश्ते के लिए। गेमिंग बडीज या कुछ और। रोहन और श्याम अल्टीमेट गेमिंग डुओ थे। वो वर्चुअल वर्ल्ड्स को कॉन्कर करने में घंटों बिताते थे। उनकी कॉम्पिटिटिव स्पिरिट्स एकदम मैच करती थीं। उनकी फ्रेंडशिप बहुत एफर्टलेस थी, जो शेयर्ड पैशंस और इनसाइड जोक्स पर बिल्ड थी। वो एक दूसरे को ऐसे समझते थे जैसे कोई और नहीं समझता था। उनके लेट नाइट गेमिंग सेशंस अक्सर मूवी मैराथन्स और टेक आउट डिनर्स तक खींच जाते थे। वो कंफर्टेबल, फेमिलियर और क्लोज थे, बिना किसी डाउट के। फ्रेंडशिप और कुछ ज़्यादा के बीच की लाइंस ब्लर होने लगी थीं। पर श्याम अपनी गे आइडेंटिटी ओपनली एक्सेप्ट नहीं करना चाहता था। वो अपने आप को और एक्सप्लोर करना चाहता था। श्याम, जो खुद को कमिटमेंट फोब कहता था, उसे उनका अनडिफाइंड बॉन्ड ही पसंद था। दूसरी तरफ रोहन कुछ ज़्यादा चाहता था। वो एक लेबल की रीअश्योरेंस चाहता था, एक ऐसा तरीका जिससे वो उन स्वर्लिंग इमोशंस को डिफाइन कर सके जो उसे तब महसूस होती थीं जब भी श्याम आसपास होता था। लॉस्ट इन ट्रांसलेशन आरव और मिहिका के बॉन्ड की पेचीदगियां बढ़ती जा रही थी। आरव एक टैलेंटेड म्यूजिशियन और मिहिका एक फ्री स्पिरिटेड आर्टिस्ट एक दूसरे की क्रिएटिव एनर्जी की तरफ आकर्षित हुए। उनका कनेक्शन इलेक्ट्रिक था, जिसे लेट नाइट जैम सेशंस और shared dreams of making art that mattered और तेज़ करते थे। वो एक ही लैंग्वेज बोलते थे जो पैशन, वल्नरेबिलिटी और रॉ इमोशन की लैंग्वेज थी। उनका रिलेशनशिप एक व्हर्लविंड था जिसमें art galleries, open mic nights और impromptu picnics in the park शामिल थे। वो एक दूसरे के म्यूजेस थे। उनकी ज़िंदगी शेयर्ड पैशंस की ब्यूटीफुल टैपेस्ट्री में इंटरट्वाइंड थी। फिर भी उनकी केयरफ्री एग्जिस्टेंस के नीचे एक अनईज का एहसास रहता था। मिहिका, जो अपने पास्ट हार्ट ब्रेक्स की वजह से डरी हुई थी, अब किसी भी रिलेशनशिप को डिफाइन नहीं करना चाहती थी।
उसका मंत्रा फ्री फ्लोइंग लाइफ और प्रेजेंट में जीने का हो गया था। वहीं आरव एक लेबल के साथ आने वाली सिक्योरिटी और क्लैरिटी चाहता था। वो मिहिका को अपने पेरेंट्स से मिलाना चाहता था। आरव समझ गया था कि अगर यूज़ मिहिका का साथ चाहिए then commitment explore करने के लिए नॉन ट्रेडिशनल तरीका ढूंढना होगा। स्कूटी सी कॉलेज जैन से पहले राधा ने फ़ोन अनलॉक किया। वो वीर को रात को किए मैसेज के रिप्लाई का वेट कर रही थी। वीर ऑनलाइन था पर उसको कोई जवाब नहीं दे रहा था। फिर व्हाट्सएप पे वीर के नंबर के नीचे ऑनलाइन लिखा देखते ही उसका गुस्सा भड़क उठा। टाइप किया, आखिर कब बोलोगे वीर, रिश्ता क्या है हमारा? जवाब आया, यार ये फिलॉसफी बाद में, अभी बिजनेस ज़माना है। बार बार हम यही बात करके क्यों लड़ते हैं? राधा का मन घबराया। कॉलेज से दोस्ती, फिर घंटों की बातें, मूवीज, कॉफ़ी, ये सब क्या है? रिश्ता या टाइम पास? गुस्से में स्कूटी भागी पर आधे रास्ते वो स्कूटी संभाल नहीं पाई और गिर गई। अस्पताल में होश आया तो वीर परेशान सा बैठा था। दो दिन तक अस्पताल में वही दौड़ता रहा, खाना खिलाता रहा। जाते समय बोला, थोड़ा और रेस्ट कर लेना, फिर वही स्कूटी चलानी है ना? राधा मुस्कुराई। शायद अभी रिश्ता क्या है का सवाल फालतू था। वीर जैसे किसी केयरिंग इंसान का साथ होना ज़्यादा मायने रखता था ना कि उसे रिश्ता क्या है। रिश्तों को नाम देने के लिए तो पूरी ज़िंदगी पड़ी दिस फिलहाल दोनों को करियर बना था। ये रिश्ता जो भी है सुरक्षित तो महसूस कराता है। लेबल से ज़्यादा ज़रूरी है साथ का होना, एक दूसरे का सपोर्ट सिस्टम बनना। Fear of the labels, fear of defining relationships. DTF हम आपके हैं कौन, न पूछना न जवाब देना और अनडिफाइंड टेरिटरीज में नेविगेट करते रहना। ऐसे दुनिया में जहां सोशल मीडिया परफेक्शन और पिक्चर परफेक्ट रिलेशनशिप्स का बोलबाला है, इसमें कोई हैरानी की बात नहीं कि जेंट्स अपने कनेक्शंस पर लेबल लगाने से हिचकिचाती है। कमिटमेंट का डर, एक सर्टन इमेज मेंटेन करने का प्रेशर और दूसरे एक्सपीरियंसेस मिस करने का डर, ये सब डेफिनेशन से उनके एवर्जन में योगदान करते हैं। लेकिन तब क्या होता है जब रिलेशनशिप में एक इंसान उस सिक्योरिटी और वैलिडेशन की चाहत रखता है जो एक लेबल देता है? आप अनडिफाइंड रिलेशनशिप्स के ट्रेचरस वाटर्स में खुद को खोए बिना कैसे नेविगेट करते हैं? ये डिलेमा एल प्लस कपल्स के लिए और भी जटिल हो जाता है, जिन्हें अक्सर कमिंग आउट और दुनिया को अपनी आइडेंटिटी बताने के लिए एक्स्ट्रा प्रेशर झेलना पड़ता है। उनके लिए रिलेशनशिप को डिफाइन करना सिर्फ एक पर्सनल चॉइस नहीं है, बल्कि एक बोल्ड स्टेटमेंट है। ये विजिबिलिटी, रिप्रेजेंटेशन और ऑथेंटिकली जीने की करेज के बारे में है, एक ऐसे दुनिया में जो अक्सर उन्हें शैडोज में बांधने की कोशिश करती है। रिश्तों की किताब में जनरेशन ज़ीड ने एक नया अध्याय जोड़ा है, अनाम रिश्ता। ये एक खुली किताब है जहां परिचय अधूरा है, अंतिम पृष्ठ खाली है। इस प्रेम कहानी में न तो बॉयफ्रेंड का शाही ताज सजा है, न ही गर्लफ्रेंड का दुपट्टा लहराता है। यह दो दिलों की अनबंधाई धड़कन है जो बिना किसी लेबल के स्वतंत्र हैं, मानो दो पंछी हों, एक ही पेड़ की डाल पर मस्त, कभी साथ उड़ते, कभी अपने अपने आसमान छूते। इस बॉन्ड में जो बेनिफिट्स Gen Z देखते हैं उन्हें बंधनों से मुक्ति, स्वतंत्रता का रंग और खुद को खोजने का समय मिलता है। मगर इस खुले आसमान में कभी कभी तूफान भी आ जाता है, असुरक्षा की बिजली कड़कती है और ईर्ष्या की गरज तड़प बढ़ा देती है। ऐसे में यह रिश्ता हवा की तरह अदृश्य हो जाता है, जिसे पकड़ना मुश्किल है और खो देना और भी मुश्किल। In this series of DTR defining the relationships, हम आगे और रियल लाइफ कहानियां लेके आएंगे और इस DTR को क्लोजली समझेंगे।
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better.